आज हम सीखेंगे आलू की कुछ अलग तरह से सब्जी बनाना लेकिन उससे पहले चलते हैं छत का एक चक्कर लगा के आते हैं गुड मॉर्निंग प्रेंस मैं ममता बाजपी और मेरी चैनल माई क्रियेटिव फूट स्टेप्स पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है ये सुब unterstützen तो महानगर के सोर में अगर ये चहाण थारट मिलती है तो इसे बहुत सुकून मिलता है और देखिए यह परस लेंय पूरे बहारपर पर आपको पता है फूलों को रंग सन्लाइट से मिलता है यदि आप ऐसी चकाह लगा देग फूल जहां सन्लाइट कमाती है तो कि रंग फीके हो जाएंगे सलाइट बहुत जरूरी होती है ना केबल पौदों के लिए फूलों में रंग के लिए तो मैं अपने सुबह की शुरुबात ऐसे ही करती हूं मैं आती हूं छत पर और थोड़ी सी पौदों से बातें करती हूं और यह मेरे गोलू-मूलू बच्च लगते हैं यदि आप बहुत बिजी रहते हैं तो मेरी राही है कि आप अडेनियम लगा लीजिए कम केर में सबसे कम केर में उगने वाला यह पौदा है और एक बार आप थोड़ा साइसे उगाना सीख जाएंगे तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा आप चलू बन लेते हैं पटापट आलू की सबजी तो सब बनाते हैं पर सब के हाथ का सुहादा अलग उता है और मैं कैसे बनाती हूं मैं भी कई तरह से बनाती हूं आज एक तरीक आप से शेयर कर रहे हूं चार-पांच आलू लंबे-लंबे काट लिए और एक बड़ी प्याज बड़े- के ही हां और हंदी इसके बाद डालव को हम डाल देते हैं सरसों का तेल जब हम यूज करते हैं तो उसके एक चुटकी नमक पहले डालना चाहिए उससे ना जो सरसों की जिहार होती है वो कम हो जाती है अभी इसको ढ़टना नहीं है दो से तीन मिनिट हम इसको तेज आज पर ऐसे जैसे हम फ्राई कर रहे हों लगबग वैसे ही कुछ पलटते रहेंगे और तेज आज रखेंगे बीच में थोड़ा सा कम भी कर देंगे जब लगीगा कि बहुत तेज हो रही है और आलों को काटके बहुत अच्छे से धो लें तो इसका स्टार्च निकल जाता है अब डालेंगे नमक स्टार्च रहने से कई बार कड़ाई में चिपकते हैं तो अब नमक डाल दिया और ये थोड़े से इसमें फ्राई भी होगा है अब हम डखतेंगे तो ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और बहुत इस्टी बनते हैं आप जरूर बना के देखना अब मैंने ढख दिया है हर एक मिनिट में खोलूंगी और चलाऊंगी फिर ढखूंगी ऐसा हमको दो से तीन बार करना है और लगबख चार से पांच मिनट में ये हमारे नरम हो जाएंगे आप देखे अभी मैंने प्याज नहीं डाला है और क्यों नहीं डाला है वो भी मैं बताउंगी जब ये थोड़े से मतलब half fry हो जाते हैं लगता है कि थोड़े से गल गए तब मैं प्याज डालती हूँ तो उससे क्या होता है अच्छा चटपटा मसाला डालिए तेज नमक डालिए और ये जो ट्रांस्परेंट सी प्याजम जो खाते हैं तो उसकी मिठास आती है तो चटपटा आलू और थोड़ी सी प्याज की मिठास ये स्वाद को बहुत बैलेंस कर देती है आप इस तरह से एक बार जरूर बना के देखना अब मैंने प्याज डाल की भी ढखा है और फिर चलाया है और ये प्रोसेस दो से तीन बार करेंगे और और लगेंगे तीन मिनट चार मिनट और लगेंगे कुल मिला के दस से बारा मिनट में सब्जी बन जाती है और बहुती स्वादिस्ट बनती है खुश्बू आ रहे अच्छी हो देखिए कितने नरम आलू पट से तूट गया अब नहीं धगना है अब धग देंगे तो फिर ये हमें चलाने में तूट लगेंगे प्याज हमें सब्जी में बिल्कुल ट्रांस्परेंट ही चाहिए हमें बिल्कुल क्रिस्पी ब्राउन नहीं तलना है क्योंकि एक मीठा सा टेस्ट देना है और वह अपने आप एक अलग टेस्ट रहता है अब देखिए डाले मसाले धनिया मिर्च और गरम मसाला और अमचूर सब आधी आधी चमच डाला है मसाले आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं आप इसमें थोड़ी काली मिर्च भी डाल सकते हैं अगर तीखा पसंदे तो और आप इसमें जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं मेरा गरम मसाला घर पे बना हुआ है तो इसमें जी तुकडे टुकडे से लिपट जाएं और हमारी सब्जी बनकर तयार हो गई क्विक एंटेस्टी इसे बच्चे भी कुममन से खाएंगे हाँ एक फाइदा और है कि अगर बच्चे प्याज नहीं खाते तो इसमें बड़ बड़े टुकडे प्याज के आप अलग कर दो और फिर आलो तो सब्जियों का राजा है और मुझे उम्मिद आपको बहुत अच्छा लगेगा इलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार